उत्तर प्रदेश की राजनीति में लगातार उठापटक चल रही है। कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच बातचीत नहीं हो पा रही, लेकिन इस बीच में बजट पेश हो चुका है। बजट पर क्या कुछ कहना? हमारे साथ में OP Rajbhar हैं, बीजेपी के आप सहयोगी हैं, गठबंधन में हैं। कैसे देख रहे हैं बजट को? विपक्ष तो कह रहा है कुछ दिया नहीं, ठन ठन गोपाल, कोई नई योजना नहीं, कोई नया ऐलान नहीं, आप कैसे देखते हैं?
देखिए, विपक्ष का काम है विरोध करना। महिलाओं के लिए जितना काम, जितना बजट है केंद्र सरकार ने दिया है, शायद उतना बजट कभी लाग, कभी नहीं दिया गया होगा। और यूपी में भी बजट आएगा तो सबसे ज़्यादा बजट महिलाओं के लिए ही आएगा, देखिएगा।
आ, आपका भी बजट आने वाला उत्तर प्रदेश में भी आएगा, लेकिन उसके पहले अगर देखें तो कांग्रेस और समाजवादी की स्थिति जो है डामाडोल चल रही है। अखिलेश यादव ऐलान कर चुके हैं सोलह सीटों का, कांग्रेस कह रही है इतने में होगा नहीं, ग्यारह उन्होंने कहा था, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एडजस्ट कर लेंगे, गठबंधन तो रहेगा। आप क्या कैसे देख रहे हैं इसको?
देखिए, मैं लंबे समय से कहता आ रहा हूँ कि विपक्षियों ने ठाना है, जब से गठबंधन शुरू किए हैं कि विपक्षियों ने ठाना है चौबीस में मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है। कुछ लोग हम लोग सट के करेंगे, कुछ लोग हम लोग हट के करेंगे। तो सट के तो चले गए, नीतीश जी सट गए, अभी और सटने वाले लगे हैं और हटने वाले वो अपना काम शुरू किए हुए हैं कि हम हट के सहयोग करेंगे।
आप तो बहुत पहले ही सट गए थे, लेकिन अभी तक तारीख नहीं आ पा रही। हर बार आपसे बातचीत होती है, कब शपथ ले रहे हैं, क्या कुछ विस्तार की संभावना फिलहाल है?
देखिए, सदन सदन तक तो नहीं है, सदन के बाद हम दिल्ली जाएंगे और आने के बाद तारीख निश्चित बता पाएंगे। और वैसे ये मान के चलिए कि जब भी विस्तार होगा, भले विलंब हो रहा है, विस्तार होगा तो विस्तार में हम शामिल होंगे।
आप रहेंगे, आपके साथ दारा जी हैं,
होना चाहिए।
चलिए एक बात और कर लेते हैं। ज्ञानवापी का जो मुद्दा चल रहा था उसमें तहखाने को खोल करके वहां पर पूजा पाठ शुरू करा दिया गया है। विपक्ष कह रहा है फिर से चुनाव वाली राजनीति शुरू कर दी है और उस जजमेंट को लेकर के सवाल हो रहे हैं। आप इत्तेफाक रखते हैं जो फैसला आया है?
देखिए, न्यायालय पर सब लोग विश्वास करते हैं, सर्वोपरि है न्यायालय का आदेश। न्यायालय के आदेश को सबको मानना है। जो फैसले हैं उस फैसले पर काम हो रहा है।
लेकिन कहा जा रहा है कि एक पक्षीय फैसला है, समय नहीं दिया, सात दिन का समय था, पहले ही ताला, ताला खोल करके रातों रात वहां पे पूजा शुरू हो गया। अखिलेश यादव ने एक्स भी।
अब उनको क्या करना है, एक्स पे लिखना है, ट्विटर पे ट्वीट करना है, इससे ज़्यादा क्या करना है? इससे ज़्यादा कुछ करना नहीं अब है। वो चाहे जितना जोर लगा लें, जस करनी वो सब भोग विधाता, नरक जात काहे पछताता। पाँच साल सरकार रही, चार बार सरकार समाजवादी पार्टी की रही, पिछड़ों का हक लूटा, मुसलमानों का हक लूटा, उनको धोखा दिया, सिर्फ नफरत के अलावा कुछ दिया नहीं। तो अब ये पिछड़े लोग उनके साथ क्यों जाएंगे? मुसलमान क्यों वोट देगा? सामान्य वर्ग से उनसे मतलब ही नहीं है। वो तो कहते हैं कि पीडीए हमारा काम है, पीडीए हमारा भगवान है। तो पीडीए के साथ तो धोखा दिए हो, जब जो उसको भगवान मानते हो उसी को धोखा दे दिए हो, तो फिर आपको कैसे कृपा करेंगे?
साफ तौर पर बजट की उठापटक के बीच में कहीं ना कहीं ज्ञानवापी के मुद्दे और तमाम मुद्दों के साथ यूपी की राजनीति सक्रिय नजर आती है। लखनऊ से कैमरामैन रोहित के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।